Dear students, एक बार फिट से आपका स्वागता आपके अपने चैनल चंदराज सर में तो Dear students, मैं आपको बताना चाहा रहा हूँ जैसा आप लोगों ने थमनिल देख लिया होगा कि इस बार aims में क्या कठफ हो सकता है कितने मार्स पे कौन सा aims मिलने की संभावना आपको है मैं इसी को इस वीडियो के अंदर बताने जा रहा हूँ क्योंकि आप सारे fluctuations हो चुके है अब हर तरह का changes जा चुका है पूरा rank clear हो चुका है आपका और मार्स clear हो चुका है अब उसके basis पे आपको decision मिल सकता है कि आपको कौन सा aims मिलने की संभावना है तो जैसा आपने देखा कल का result कि cut-off काफी high गया है और काफी high जाने के वज़ा से fluctuation जरूर आएगा अब उसी के हिसाब से आपको मैं बताना चाहता हूँ कि अगर aims new Delhi की बात करता हूँ तो aims new Delhi सबसे पहले number one में है आपको पता ही है मक्का मदिना बोलते हैं उसको लोग medical college का तो medical college का एक तरह से dream project जो बोलते हैं हर एक students का dream होता है कि मेरा last destination यही है इंडिया में medical के लिए last destination माना जाता है तो मेरे हिसाब से जो है वो आपका पहला जो है sorry first destination माना जाता है आपको कि पहला जो है वो मेरा यही होना चाहिए इस के लावा first नाखरी यही हो अब मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा कि अगर आप category wise cut up देखोगे कि किस rank पे मिल सकता है कितने marks पे मिल सकता है तो last year के अगर बात करोगे तो general category में जो है वो 670 plus marks वालों को ms मिला था लेकिन इस साल ऐसा नहीं होने जा रहा है क्योंकि अगर आप general category की बात दिली में करोगे नियू देली में ms में तो वहाँ पे 51 seat हैं तो आप इससे idea लगा लो कि आपका 700 plus marks होना चाहिए अगर आपका 700 marks और 700 plus marks जा रहा है तभी आपको general category में ms नियू देली मिलने के संभावना होगी अब इसका मतलब है हाँ हो सकता है कि 2-4 नंबर का fluctuation एक-2 नंबर का आ जाए इसलिए बोल रहाँ कि 66 seat में OVC कितने हैं, general कितने हैं SC कितने हैं, ST कितने हैं ये भी depend करेगा लेकिन ये margin बहुत जादा नहीं जाएगा क्योंकि एक-एक-दो-दो नंबर के margin पे काफी सारे students हैं अब इसके बाद आता है OVC अगर मैं बात करूं, तो last year आपको पता होगा कि last year में जो हाँ वो 670 प्लस पे OVC मिल गया था वहाँ पे 678 प्लस पे जो हाँ 678 प्लस पे जो है वो MC निदेली मिला था, लेकिन इस साल दूर-दूर ता कोई संभावना नहीं है, इस बार 695 प्लस आपको लाना पड़ेगा 695 और प्लस 695 तब जाके आपको OVC कटेगरी में आपको मिलने की संभावना रहेगी MC निदेली क्योंकि आपको पता है कि वहाँ पे OVC का केवल 27 seats है और उसी 27 seats के लिए आपको फाइट करना है SC कटेगरी में जैसे आपको पता है कि निदेली में 15 seat हैं और वहाँ पे जो कटफ जाएगा इस बार हाई कटफ जाएगा और हाई कटफ में आपका जो है वो 655 नंबर आपका जा सकता है मतला 655 नंबर तक आपको जो है वो SC कटेगरी मिलेगा और 650 प्लस मार्च पे आपको जो है वो SC कटेगरी में आपको AEMS New Delhi मिलने की संभावना है तो ये इस बार का कटफ एनलाइसिस AEMS New Delhi का है अगर हम AEMS Bhopal की बात करें तो AEMS Bhopal की बात करोगे तो वहाँ भी जो है वो कुछ ऐसा ही सिनेरियो लगबब बनता है क्योंकि सेट M's भौपाल और M's देली में लगबब से मैं अब 100 सीट की बात यहां पर करते हैं थोड़ा सा सीट का मैं क्योंकि वहां पर सीट M's न्यू देली में थोड़ा सीट जादा है मतलब इस बार इसे बिलो मार्स वालों को M's भौपाल नहीं मिलने जा रहा है अगर aims bonuswar का idea लें तो aims bonuswar में भी कुछ इस तरह का ही condition हुआ था ये मैं आपको अब ऐसा analysis जो दे रहा हूँ इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि exact cut up निकल के आ चुका है पहले हम लोग एक expectation लगा रहे थे पर आपको मैं last three year का rank wise के हिसाब से मैं cut up जो देख रहा हूँ उसके हिसाब से मैंने एक list बनाई और compare करके बताया कि almost क्या fluctuation आया है अगर देखोगे आप bonuswar की बात करोगे तो bonuswar में 680 plus पे general category पे आपको मिल सकता है 670 plus पे OBC पे मिल सकता है 650 plus SC पे और 635 plus ST पे मिल सकता है मतला अगर आपका score इतना हो रहा है category wise तो आप choice filling में in college को सबसे first priority में रख सकते हो इसके बाद हमारे पास आता है अगला strategy जो हमारे पास है वो है इसके बाद का M's जो है वो है M's जोदपूर वहाँ भी काफी fluctuation देखने को मिलेगा general category में 670 plus marks पे आपको मिलेगा वही 655 से लेकर 670 marks के बीच में OBC category में मिलने के संभावना होगी 635 से 650 के बीच में आपको SC category में मिलेगा और 620 से लेकर 640 के बीच में आपको ST category में मिलेगा मतलब M's जोदपूर में भी cut up इस बार अच्छा जाने वाला है low cut up पे आपको M's में लेकर संभावना कम रहेगी इसके अलबा आते हैं M's patna M's patna की बात करोगे तो M's patna का general cut up जो होगा वो 655 plus होगा उससे नीचे नहीं जाएगा और OBC का cut up 645 से 645 के बीच में जाएगा वहीं SC की cut up की अगर बात करूँ तो 630 से 645 के बीच हो सकता है और ST का cut up जो है वो 622 नंबर से लेकर 640 के बीच में हो सकता है तो ये रहेगा इस बार का fluctuation आपका जिसमें M's patna की बात कर रहा हूँ अब आपके पास आता है उत्राखन की तरफ चलते हैं जहाँ पे M's Risi Case M's Risi Case में भी हम लोग को पता है 100 सीट है और 100 सीट में भी इस बार वहाँ पे पिछले साल तो 605-610 नंबर वालों को भी जो है M's Risi Case मिला था लेकिन इस बार अगर आप category wise भी है तब भी आपको 610 नंबर पे M's Risi Case मिलने की संभावना नहीं है मतब general category में आपको 650 प्लस score करना पड़ेगा तब जाके आपको M's Risi Case मिल सकता है और अगर आप OVC category की बात है तो 635-650 के बीच में अगर score है तब संभावना आपका जो है वो M's Risi Case का है और 630 से लेकर 640 नंबर अगर आपका SC category में है तब आपको मिल सकता M's Risi Case और 615 से लेकर 625 के बीच में अगर आपका SC category में है तब आपको M's Risi Case मिल सकता है मतब overall जो जानकारी अब तक निकल के आ रही है वो ये आ रही है कि अगर 600 से नीचे score है तो आप अपने choice feeling में M's ना भरें क्योंकि M's के मिलने की संभावना नहीं होगी 600 प्लस पे ही आपको M's मिलने की संभावना है चाहे वो आप किसी भी category में हो General हो, OBC हो, SC हो या ST हो उससे below पे बिलकुल संभावना नहीं है दूर दूर तक संभावना नहीं है कि आपको college मिल सकता है M's का अधर उससे कम नंबर है तो आप second round जब आपका state का होता है तो आप state के हिसाब से भरिये कि कौन सा college मुझे अलाट हो सकता है आप लोग मुझे जरूर बताना कि आप लोग किस state से हो और वहाँ पे मैं आपको बता दूँगा बहुत जल्दी मैं आने वाला हूँ सब वीडियो लेके statewide वीडियो लेके आने वाला हूँ कि किस state का cut-off कितना हो सकता है और कितने नंबर पे कौन सा medical college किस state में मिल सकता है ये सारे detail information में आप तक लेके आऊंगा और आपके लिए भी लगतार 3-4 दिन मेहनत करूँगा क्योंकि last week of October में आपका counseling है तब तक आपको एक एक college के पूरी जानकारी रखके यहाँ पे इस channel पे आपको लाके रख दूँगा आप लोग मेरे साथ channel पे बने रहिएगा और आपको बता दिया था कि कल भी मैं इंस्टा पे live आया था और संडे को भी मैं इंस्टा पे इस बार live आ रहा हूँ सामके 6 बजे संडे को इंस्टा पे live आ रहा हूँ तो आप लोग को जो भी जानकारी लेना होगा आप लोग मुझे Instagram पे follow करके रखिएगा मेरा हैंडल इंस्टा ग्राम हैंडल चंद्रासर के नाम से मैं आपको संडे को दोबारा इस बार 6 बजे सामको मिलूंगा थांक यू सो मच फूर वाचिंग मैं इस वीडियो